नमस्कार। यूनिट थर्ड शुरू करते हैं। इसमें है प्रोज Devices और उसमें सबसे पहले है एफोरिज्म। एफोरिज्म क्या होता है? एक प्रोवर्ब टाइप के सेंटेंसेस होते हैं जिनको हिंदी में सूक्ति कहा जाता है, यानी ऐसे छोटे मीनिंगफुल सेंटेंसेस जिनको आप इजीली कोट कर सकते हैं, इजीली याद रख सकते हैं। तो एफोरिज्म मीन्स मैक्सिम, यानी एफोरिज्म का मतलब होता है मैक्सिम यानी कि कहावत, अ शॉर्ट एक छोटा सा, कर्ट मतलब कि संक्षिप्त, ब्रीफ, शॉर्ट का मतलब भी वही है, कर्ट का मतलब भी वही है, वाइज सेइंग, वाइज मतलब बुद्धिमानी से भरा हुआ सेइंग, कहावत। तो कोई ऐसा सेंटेंस छोटा सा, ब्रीफ और फुल ऑफ विजडम, तो उसको कहा जाता है एफोरिज्म। मल्टीपल चॉइस क्वेश्चंस में भी आपसे पूछा जा सकता है और ये कमेंट में भी आ सकता है कि टिप्पणी करने के लिए आते हैं, तो अगर डिस्क्रिप्टिव क्वेश्चन पेपर आया तो उसमें कमेंट लिखने के लिए आता है। तो एफोरिज्म पर आपको कमेंट लिखना हो सकता है, तो आप यही लिखेंगे, aphorism means maxim, a short curt wise saying. तो एक ऐसा छोटा sentence, small sentence that is full of wisdom with that can be quoted. The most important characteristic, यानी सबसे ज़्यादा महत्वपूर्ण कैरेक्टरिस्टिक मतलब क्वालिटी, गुण, ऑफ this style, इस स्टाइल का, इस शैली का, इज वो है इट्स एक्सियोमेटिक फोर्स। एक्सियोमेटिक का मतलब क्या हुआ कि जो चीज़ें सिद्ध होती हैं, स्वयं सिद्ध जिनको बोलते हैं, डिटर्मिनेटिव आप कह सकते हैं, डिटर्मिनेंट बोल सकते हैं, यानी उनमें सच्चाई छिपी होती है, वो उनको सिद्ध किया जा सकता है, तो वो एक्सियोमेटिक कहलाती है फोर्स, ताकत। यानी ये जो स्टाइल होता है, ये जो सेंटेंसेस होते हैं, उनको आप सिद्ध कर सकते हैं, उनकी सच्चाई को, उनके ट्रुथ को, उनकी रियलिटी को you can prove, आप उसको साबित कर सकते हैं। तो ये कहलाती है axiomatic force. In this style, इस शैली में sentences tend to become proverbial. जो सेंटेंसेस होते हैं यानी कि जो वाक्य होते हैं, टेंड टू बिकम यानी अक्सर उनकी प्रवृत्ति होती है बनने की, प्रोवर्बियल मतलब कि कहावतें। प्रोवर्ब मीन्स कहावत होती है। Their brief, pithy, pointed and prophetic. तो ये देयर थोड़ा गलत छप गया है इस किताब में, they are ये होना चाहिए यहाँ पर, T H E Y they और A R E R, they are brief. Brief मतलब कि संक्षिप्त, और पिथी मतलब के अच्छे से बने हुए सेंटेंसेस, सुगठित आपको हिंदी में कह सकते हैं।
और पॉइंटेड मतलब कि शार्प, जो शार्प चीज़ें होती हैं, देखिए जैसे कि तीर होता है कोई, बहुत शार्प होता है, पॉइंटेड होता है, आगे पॉइंट उसमें होता है, नुकीला होता है, पॉइंटेड मतलब नुकीला। तो जो तीर नुकीला होता है तो एकदम से घुसता चला जाता है, जिसके ऊपर फेंका जाए, मारा जाए जिसको तीर, वो घुसता चला जाता है अगर वो पॉइंटेड हो। तो ऐसे ही ये जो सेंटेंसेस होते हैं वो पॉइंटेड होते हैं, मतलब कि आपके दिमाग में, आपके दिल में घुसते चले जाते हैं और वो बैठ जाते हैं। यानी उनको मतलब कोई चीज़ एक बार जब घुस जाती है दिमाग में या दिल में तो वो इजीली निकलती नहीं है। तो ये सेंटेंसेस ऐसे होते हैं पॉइंटेड, शार्प, कि वो आपके दिमाग में बैठ जाते हैं, वो आपको काफ़ी समय तक याद रहते हैं। कभी-कभी तो कुछ सेंटेंसेस आपको ज़िंदगी भर याद रहते हैं। तो इसको कहा पॉइंटेड। एंड प्रोफेटिक, जो प्रोफेट्स होते हैं, देखिए प्रोफेटिक क्या बोला, प्रोफेट के कई मीनिंग हैं प्रोफेटिक के। एक तो प्रोफेसी, जब आ, कोई भविष्यवाणी करता है तो उसको क्या बोलते हैं, प्रोफेसी। और प्रोफेट पैगंबर होते हैं, जैसे कि प्रोफेट मोहम्मद साहब हैं या फिर जो ईसा मसीह हैं उनको भी प्रोफेट कहा जाता है, यानी ईश्वर के दूत होते हैं। तो वो जो कहते हैं उसमें सच्चाई होती है क्योंकि वो ईश्वर के दूत हैं। अब क्या है कि ये जो मैक्सिम्स हैं वो प्रोफेटिक हैं, यानी कि उनमें सच्चाई है, यानी कि उनमें एक टीचिंग है, उनमें एक मॉरल लेसन है, they are full of moral lesson और they are full of prophecy, यानी वो जो कह रहे हैं वो सत्य है। जैसे कि अगर आप हिंदी का एग्जाम्पल लें, इंग्लिश के एग्जाम्पल तो अभी इसमें बताएंगे ही हम। हिंदी का एग्जाम्पल लें जैसे कि परहित सरिस धर्म नहीं भाई, यानी और पर पीड़ा सम नहीं अधमाई। तुलसीदास जी ने कहा है कि परहित सरिस यानी परोपकार, दूसरों का हित करना, दूसरों की भलाई करना, उसके जैसा कोई धर्म नहीं है। और पर पीड़ा सम नहीं अधमाई, यानी दूसरे को कष्ट पहुंचाना, दूसरे को दुख पहुंचाना, उससे बड़ा अधर्म कोई नहीं है। तो ये क्या है, ये प्रोफेटिक है। आप किसी को कष्ट पहुंचाइए तो आप सुखी कभी नहीं रह सकते, आप कभी खुश नहीं रह सकते। और आप परोपकार कीजिए, दूसरों का हित कीजिए, दूसरों का भला कीजिए, यकीन मानिए आप बहुत खुश रहेंगे। तो ये प्रोफेटिक है, यानी कि आप उसको, इसमें सच्चाई है इस बात में, और एक्सियोमेटिक फोर्स भी है इसमें, यानी आप इसको सिद्ध कर सकते हैं, प्रूव कर सकते हैं। They are loaded with wisdom, they are loaded यानी कि वो भरे होते हैं, विद विजडम बुद्धिमानी से। तो अभी जैसे मैंने आपको तुलसीदास जी की बात बताई तो बुद्धिमानी से भरी हुई है ना।
बेकन्स एसेज, बेकन के निबंध। आपने ऑफ स्टडीज़ पढ़ा है मेरे साथ, और भी बहुत सारे एसेज हैं। ऑफ ट्रुथ है उसका एसे, ऑफ रिवेंज है, of marriage and single life है। तो ये बहुत सारे एसेज बेकन ने लिखे हैं जो कि बहुत मीनिंगफुल हैं। उसमें जो सेंटेंसेस हैं छोटे-छोटे सेंटेंसेस और मीनिंग से भरे हुए हैं। तो बेकन्स एसेज आर नोटेड, तो बेकन के जो निबंध हैं वो नोटेड मतलब उल्लेखनीय हैं फॉर एफोरिज्म, एफोरिज्म इस स्टाइल के लिए, यानी उसका जो स्टाइल है वो एफोरिस्टिक स्टाइल कहा जाता है। उसमें बहुत सारे छोटी-छोटी सूक्तियाँ हैं, कहावतें हैं। फॉलोइंग आर द एग्जाम्पल्स, ये कुछ एग्जाम्पल्स दिए हैं और ये सारे ही एग्जाम्पल्स बेकन से ही लिए गए हैं। Studies serve for delight, for ornament and for ability. ये ऑफ स्टडीज़ आपके सिलेबस में है भी और मैं इसको करा भी चुकी हूँ, आप मेरे साथ पढ़ चुके हैं इसे। तो स्टडीज सर्व फॉर डिलाइट यानी जो अध्ययन है वो किस काम आता है, सर्व फॉर मतलब काम आता है, डिलाइट यानी कि प्रसन्नता, फॉर ऑर्नामेंट यानी कि सजावट, सजावट किसकी, आपके शरीर की नहीं बल्कि जो आपका बातचीत का तरीका है, आपका बिहेवियर है उसको सजाने का, आपका जो कन्वर्सेशन का तरीका है उसको सजाने का। एंड फॉर एबिलिटी, एबिलिटी होती है सामर्थ्य, कैपेसिटी, ताकत, कैपेबिलिटी। तो ये एबिलिटी को कैसे बढ़ाती है स्टडी? आप में बोलने की क्षमता आती है, आपके अंदर लिखने की क्षमता आती है, आपके अंदर लोगों को फेस करने की, सामना करने की क्षमता आती है। आप लोगों से मतलब एक अच्छे लहजे में बातचीत कर सकते हैं अगर आप स्टूडियस हैं, अगर आप एजुकेटेड हैं, अगर आप पढ़े लिखे हैं। दूसरा है क्राफ्टी मैन कंडेम, ये टी गलत छपा हुआ है, यहाँ डी होना चाहिए, कंडेम मतलब कि आलोचना करना। क्राफ्टी मैन कंडेम स्टडीज़ यानी क्राफ्टी मतलब जो शातिर लोग होते हैं, चालाक लोग होते हैं, वो स्टडीज़ की बुराई करते हैं, उनको क्रिटिसाइज़ करते हैं, यानी पढ़ाई को वो क्रिटिसाइज़ करते हैं। क्रिटिसाइज़ क्यों करते हैं? क्योंकि जब व्यक्ति पढ़ा लिखा होगा तो वो आसानी से बेवकूफ़ नहीं बनेगा, और जो क्राफ्टी मैन शातिर लोग हैं वो तो लोगों को बेवकूफ़ बनाते हैं, इसलिए शातिर लोग हमेशा एजुकेशन के खिलाफ होते हैं। सिंपल मैन एडमायर देम, जो साधारण लोग हैं वो एडमायर यानी कि तारीफ करते हैं स्टडीज़ की, क्योंकि भाई उनको तो समझ में आती नहीं, तो उनके सामने दो वाक्य आप इंग्लिश में बोल दीजिए तो वो आपकी समझे अरे भाई बड़ा पढ़ा लिखा इंसान है। तो वो सिंपल मैन जो साधारण लोग हैं वो स्टडी को यानी अध्ययन की तारीफ करते हैं। वाइज मैन यूज देम, और जो बुद्धिमान लोग हैं वो यूज़ करते हैं, उपयोग करते हैं, जो अपनी स्टडी का, अपने ज्ञान का वो उपयोग करते हैं।
एक और एग्जाम्पल देखिए, अनमैरिड मैन यानी कि अविवाहित पुरुष आर बेस्ट फ्रेंड्स, वो सबसे अच्छे दोस्त होते हैं, बेस्ट मास्टर्स सबसे अच्छे मालिक होते हैं, एंड बेस्ट सर्वेंट्स और सबसे अच्छे नौकर होते हैं। तो बेस्ट फ्रेंड्स, देखिए दोस्ती निभाना तब आसान है जब आपके बीवी बच्चे ना हों घर में, क्योंकि अगर बीवी बच्चों के रहते हुए आप दोस्ती निभाएंगे तो रोज़ आपके कान खींचे जाएंगे कि भाई कहाँ थे इतनी देर। और अगर आप मैरिड नहीं हैं तो आप आराम से अपने दोस्तों के साथ रह सकते हैं। तो इसलिए वो बेस्ट फ्रेंड्स हैं। बेस्ट मास्टर्स, तो देखिए जो मास्टर मतलब कि मालिक, तो अगर किसी आ, मालिक की शादी नहीं हुई है तो वो बड़ा उदार होता है, जो कुछ भी पैसा है उसके पास वो अपने नौकरों पर खर्च करता है। लेकिन जब वो मैरिड है तो भाई बीवी थोड़ा तो कंट्रोल करती है ना कि क्यों उड़ा रहे हो सारा पैसा। तो इसलिए जो अनमेरिड लोग हैं वो बेस्ट मास्टर्स होते हैं। और बेस्ट सर्वेंट्स, तो जो व्यक्ति अनमेरिड है वो पूरा टाइम आपकी सेवा में डिवोट कर सकता है, लेकिन जो मैरिड है उसे घर भागने की पड़ती है क्योंकि भाई टाइम से घर पहुंचना है, वरना तो फिर मुसीबत हो जाएगी। तो इसलिए जो अनमेरिड लोग हैं वो बेस्ट सर्वेंट्स भी होते हैं। तो देखिए एक सेंटेंस है और काफ़ी मीनिंगफुल है, काफ़ी अर्थ से भरा हुआ है, तो इसीलिए ये एफोरिस्टिक सेंटेंस कहा जाएगा। फिर नेक्स्ट एग्जाम्पल है, और ये भी एक उसी एस्से से है, मैरिज एंड सिंगल लाइफ, और ऊपर वाले दोनों एग्जाम्पल्स थे वो ऑफ स्टडीज़ से थे। तो दूसरा देखिए मैरिज एंड सिंगल लाइफ से ही लिया गया है। Wives are young men's mistresses. Wives यानी कि जो पत्नियां होती हैं, बीवियां होती हैं, आर यंग मेंस मिस्ट्रेसेस, युवाओं की वो मिस्ट्रेस होती हैं यानी महबूबा होती हैं। कंपेनियंस फॉर मिडिल एज, और कंपेनियन मतलब कि दोस्त या साथी, तो मिडिल एज यानी कि वयस्क जो लोग हैं उनकी वो दोस्त होती हैं। एंड ओल्ड मेंस नर्सेस, और बूढ़े आदमियों की वो नर्स होती हैं, क्योंकि देखिए युवावस्था में तो आप हंसी मजाक और वो सब चलता रहता है, तो वो महबूबा हो गई और एंजॉय करते हैं लाइफ को अलग तरीके से, तो वो महबूबा हुई, मिस्ट्रेस हुई। जब थोड़े मिडिल एज में आ जाते हैं तो बच्चे, बच्चों की एजुकेशन, तो वो सारी दोनों मिलकर करते हैं। वही बच्चे को मम्मी तैयार करती है, टिफ़िन तैयार करती है, पापा स्कूल छोड़ के आते हैं, पापा लेके आते हैं, या फिर पढ़ाने में दोनों लोग, भाई पापा मैथ पढ़ा देते हैं, मम्मी इंग्लिश हिंदी ये सब देख लेती है। तो ये क्या होता है, कंपेनियन होते हैं, दोस्त हो जाते हैं हस्बैंड वाइफ एक दूसरे के मिडिल एज में।
और जो ओल्ड एज है, बुढ़ापा है, उसमें क्या है, लोग बीमार ज़्यादा पड़ते हैं, तो उनकी जो पत्नियां हैं वो दवाई टाइम से देना कि अब ये दवाई खाओ, ये चीज़ मत खाओ, घी ज़्यादा मत खाओ, थोड़ा टहलने जाओ, तो ये सारी ध्यान रखती हैं ना पत्नियां, तो वो इसलिए बूढ़े लोगों की नर्स हो गई। फिर ये लास्ट है, रिवेंज is a wild, ये थोड़ा सेंटेंस गड़बड़ है, ये होना चाहिए revenge is a kind of wild justice, यानी कि रिवेंज एक प्रकार का जंगली न्याय है। रिवेंज में क्या होता है, अब इस सेंटेंस का मतलब क्या हुआ कि रिवेंज में आपको किसी ने थप्पड़ मारा, बदले में आपने उसको मार दिया, तो तुरंत का तुरंत न्याय हो गया, ये होता है रिवेंज। लेकिन अभी कानून के अनुसार आपको अगर किसी ने मारा है तो आप जाके एफआईआर कराइए उसके खिलाफ, फिर कानून उसको पुलिस अरेस्ट करेगी, मुकदमा चलेगा, तब जाके न्याय मिलेगा। तो रिवेंज क्या है, अगर आपने बदला लिया है तो वो वाइल्ड जस्टिस हुआ, यानी कि जंगली न्याय। तो जंगल में क्या होता है, तुरंत न्याय होता है, जानवर एक दूसरे पर अटैक करते हैं। तो इस तरीके के जो सेंटेंसेस हैं वो एफोरिस्टिक सेंटेंसेस होते हैं और ये जो स्टाइल है एफोरिस्टिक स्टाइल कहलाता है। तो ये एक प्रोज डिवाइस हुई। इसके बाद नेक्स्ट प्रोज डिवाइस है Anecdote. Anecdote का मतलब होता है किस्सा। अक्सर आपने लोगों को कहा होगा, मतलब सुनते हुए, आ, कहते हुए सुना होगा कि भाई ये किस्सा सुनो, हमारे साथ ऐसा हुआ। तो ये किस्सा होता है, यानी कहानी तो थोड़ी बड़ी होती है और किस्सा छोटा होता है। In regular conversation an anecdote is understood to be a story, यानी जो रेगुलर कन्वर्सेशन यानी रोज़मर्रा की जो बातचीत है उसमें एक Anecdote यानी कि एक किस्सा is understood समझा जाता है टू बी अ स्टोरी एक कहानी, अबाउट बारे में, रियल पीपल एंड इवेंट्स वास्तविक लोग और घटनाओं के बारे में। यानी रोजाना की बातचीत में जैसे कोई व्यक्ति कहता है किस्सा सुनो ऐसा हुआ था हमारे साथ, तो वो वास्तविक लोग या वास्तविक घटनाओं से संबंधित कहानी मानी जाती है। लेकिन इन लिटरेचर साहित्य में कैरेक्टर्स मे टेल जो पात्र हैं वो सुना सकते हैं Anecdote किससे, that are invented जो कि गढ़े गए हैं, जो कि जिनका आविष्कार किया गया है, यानी कि जो बुने गए हैं, यानी वास्तविक नहीं है। टू फिट the plot यानी जो प्लॉट है यानी कि जो कथानक है उस उसको उसमें फिट करने के लिए, उसमें जोड़ने के लिए किससे गढ़े गए हैं। प्लॉट ऑफ the story यानी कहानी के कथानक में। टाइप्स ऑफ अनेक्डोट्स, तो जो अनेक्डोट्स हैं, जो किस्से हैं, वो कई तरीके के हो सकते हैं। There are several types of anecdotes, कई तरीके के किस्से होते हैं। ह्यूमरस यानी कि हंसी मजाक वाले।
हास्यप्रद, हास्यास्पद। एज अनेक्डोट्स, एन Anecdote यानी एक ऐसा किस्सा that ads जो कि जोड़ता है ह्यूमर मीन्स हँसी मजाक टू द टॉपिक किसी शीर्षक को के साथ एट हैंड जो कि हाथ में है मतलब जिस पर लिखा जा रहा है, किसी टॉपिक पर जिस पर लिखा जा रहा है उसमें अगर कुछ हास्य विनोद जोड़ता है कोई किस्सा तो वो ह्यूमरस किस्सा हुआ। फिर रेमिनिसेंट, रेमिनिसेंट क्या होता है? जो स्मृतियां होती हैं, जो यादें होती हैं, वो रेमिनिसेंस कहलाते हैं। तो ऐसा कोई किस्सा जिसमें कि यादें हों अतीत की, वो रेमिनिसेंट किस्सा हुआ। In this type of anecdote, इस प्रकार के किस्से में द कैरेक्टर जो पात्र है रिमेम्बर्स याद करता है समथिंग कोई चीज जनरल यानी कि सामान्य अबाउट द पास्ट अतीत के बारे में और अ स्पेसिफिक इवेंट या फिर कोई एक खास घटना एक्सप्रेस्ड जो कि अभिव्यक्त की गई है इन वेज तरीकों में सच एज जैसे कि यानी इस तरीके से वो याद करता है दैट रिमाइंड्स मी ऑफ यानी लिखते लिखते कोई लेखक उसमें डालता है ऐसे कि इससे मुझे ये याद आया। व्हेन I used to यानी जब मैं किया करता था। I remember when मुझे याद <coughs> जब, एंड सो ऑन और इसी प्रकार के किस्से होते हैं रिमेनिसेंट यानी कि यादगार किस्से। फिलोसॉफिकल यानी कि दार्शनिक जिनमें कि कोई दर्शन होता है। इट इज एक्सप्रेस्ड ये अभिव्यक्त किया जाता है in order to make others think दूसरों को सोचने के लिए बाध्य करने के लिए। मेक अदर्स थिंक मतलब दूसरों को सोचने पर मजबूर करना। मोर डीपली ज्यादा गहराई से अबाउट द टॉपिक उस शीर्षक के बारे में एट हैंड जो हाथ में है यानी जिस पर लिखा जा रहा है। तो जो फिलोसॉफिकल किस्से होते हैं वो लोगों को मजबूर करते हैं और गहराई से सोचने के लिए। फिर है इंस्पिरेशनल यानी कि इंस्पिरेशन क्या होती है? प्रेरणा। तो इंस्पिरेशन, इंस्पिरेशनल मतलब प्रेरणादायक किस्से। इंस्पिरेशनल में क्या होता है? एन Anecdote एक किस्सा दैट इज टोल्ड जो कि सुनाया जाता है इन ऑर्डर टू इंस्पायर यानी कि प्रेरणा प्रदान करने के लिए, प्रेरित करने के लिए, एनकरेज करने के लिए।
होप और अदर पॉजिटिव इमोशंस, होप उम्मीद, आशा, या फिर दूसरी पॉजिटिव मीन्स सकारात्मक, इमोशंस भावनाएँ। तो ऐसी भावनाएँ पैदा करने के लिए किसी के हृदय में कि लोग आशावान बने, सकारात्मक बने, उम्मीद लोगों के अंदर जागे, तो इस प्रकार के किस्से होते हैं inspirational. They are often about not giving up, और ये they are ये होते हैं, ये किस्से ऑफन अक्सर, अबाउट बारे में, किसके बारे में, नॉट गिविंग अप यानी हिम्मत न हारने के बारे में। अचीविंग गोल्स, गोल होते हैं उद्देश्य, अपने उद्देश्य प्राप्त करने के बारे में, अचीव मीन्स प्राप्त करना, गोल्स उद्देश्य, और ड्रीम्स या अपने सपने साकार करने के बारे में। मेकिंग द इम्पॉसिबल पॉसिबल, जो असंभव है, जो नामुमकिन है, उसको मुमकिन करने के बारे में, असंभव को संभव करने के बारे में, एंड सो ऑन, और इसी प्रकार के। कॉशनरी, कॉशन अक्सर लिखा देखा होगा आपने, वार्निंग लिखी रहती है, तो कॉशनरी मतलब चेतावनी देने वाले। स्टोरीज यानी कहानियां या फिर किस्से, दैट वार्न जो चेतावनी देते हैं अदर्स दूसरों को, अबाउट द डेंजर्स खतरों के बारे में, और निगेटिव कंसीक्वेंसेस या फिर नकारात्मक परिणामों के बारे में। Surrounding the topic at hand, surrounding the topic यानी जो हाथ में है टॉपिक, जो शीर्षक, जिस शीर्षक पर लिखा जा रहा है, तो उसके चारों ओर जो नकारात्मक परिणाम हो सकते हैं तो उनके खिलाफ चेतावनी होती है कुछ किस्सों में। दस इस प्रकार एनेक्डोट्स आर लिटरेरी Devices, तो जो किस्से हैं वो साहित्यिक डिवाइस है। डिवाइस को हिंदी में उपकरण बोलते हैं, तो आप कह सकते हैं कि ये साहित्यिक उपकरण है। Because of their diversity in style, because of मतलब कारणवश, ऑफ देयर डाइवर्सिटी मीन्स विविधता, इन स्टाइल यानी कि शैली में, टोन, टोन मैंने आपको बताया था किस सुर होता है, किस सुर में आप बोल रहे हैं या फिर किस लहजे में बोल रहे हैं, टोन को आप लहजा बोल सकते हैं, तो लहजा एंड यूटिलिटी और उपयोगिता। They can be used, इनका प्रयोग किया जा सकता है बाय ऑलमोस्ट एनी पर्सन, किसी भी व्यक्ति के द्वारा, इन एनी सिचुएशन किसी भी परिस्थिति में, इन एनी जॉनरा किसी भी जॉनरा मतलब कि जो साहित्यिक रचना में या पद्धति में तो किसी भी साहित्यिक रचना में इनको प्रयोग किया जा सकता है एनेक्डोट्स को। तो ये जो एनेक्डोट्स हैं, ये जो किस्से हैं राइटिंग को, एक ऑथर की राइटिंग को इंटरेस्टिंग बना देते हैं। बीच बीच में किस्से आते हैं, कोई एस्से है, कोई निबंध है तो निबंध कभी कभी आपको उतना इंटरेस्ट नहीं आता, लेकिन उस निबंध में अगर बीच में कोई किस्सा आ जाए, कोई कहानी आ जाए तो आपको इंटरेस्ट आने लगता है। तो एनेक्डोटल स्टाइल एक बहुत इंटरेस्टिंग स्टाइल होता है। तो ये जो Anecdote एक लिटरेरी डिवाइस है जो कि लेखन को खूबसूरत बनाता है। नेक्स्ट लिटरेरी डिवाइस है antithesis. Antithesis has two ideas, यानी जो Antithesis है उसमें दो आइडिया होते हैं, दो विचार होते हैं, दो बातें होती हैं विद इन वन स्टेटमेंट, यानी एक स्टेटमेंट यानी कि एक कथन के अंदर दो बातें होती हैं या दो आइडिया होते हैं, दो विचार होते हैं। The ideas, और ये जो दोनों विचार हैं, आर फंक्शनली अपोजिट. ये जो फंक्शन मतलब होता है कार्य, तो फंक्शनली यानी उनमें जो एक्शन होता है, जो कार्य होता है, वो अपोजिट होता है एक दूसरे के। When these are compared, जब इनकी तुलना की जाती है फॉर एम्फेसिस यानी कि जोर देने के लिए। It is used, इसका प्रयोग किया जाता है टू स्ट्रेंथन यानी कि ताकत देने के लिए एन आर्ग्यूमेंट, एक तर्क को, बाय यूजिंग यानी कि प्रयोग करके आइदर एग्जैक्ट अपोजिट्स, या तो एकदम अपोजिट यानी कि विरोधाभासी और सिंपल कंट्रास्टिंग आइडियाज, या फिर सिंपली यानी कि साधारणतया कंट्रास्टिंग यानी अपोजिट विरोध विरोध करने वाले आइडियाज, विचारों को साइड बाय साइड रखा जाता है कंट्रास्टिंग आइडियाज को। But can also include both, लेकिन इसमें दोनों चीज़ें शामिल हो सकती हैं, यानी या तो थोड़ा कंट्रास्ट हो आइडियाज़ में या फिर एग्जैक्ट अपोजिट्स हों, एकदम ब्लैक एंड वाइट, या तो ब्लैक के अपोजिट आप ग्रे भी रख दीजिए, यानी वाइट के अपोजिट ग्रे भी रख दीजिए, लेकिन एग्जैक्ट अपोजिट्स होते हैं black and white. Some famous examples of antithesis, कुछ बड़े जो प्रसिद्ध उदाहरण हैं Antithesis के, उनमें एक देखिए, give every man the ear, ये दा की जगह दाई होगा, टी एच वाई, दाई मीन्स तुम्हारा। ये हेमलेट से लिया गया है, विलियम शेक्सपियर का ड्रामा है और ये बहुत फेमस लाइन है उसकी, give every man thy ear but few thy voice, दोनों जगह टी एच वाई आएगा।
दाई मीन्स तुम्हारा। तो हर आदमी को अपना कान दो, लेकिन बहुत कम लोगों को अपनी आवाज़ दो। कहने का मतलब क्या हुआ कि सुनो तो सबकी, है ना, लोगों की बातें सुनो ज़्यादा, हर आदमी की बात सुनो, लेकिन बहुत कम लोगों से बोलो, खुद मत बोलो, दूसरों की ज़्यादा सुनो। और एक ये है, for many are called but few are chosen. ये मैथ्यूज मतलब कि ये बाइबल से लिया गया है, ये जो लाइन है। तो बाइबल में एक कहानी है कि एक राजा के बेटे की शादी होती है और वो राजा निमंत्रण भेजता है सभी लोगों को, लेकिन उनमें से कुछ ही टर्न अप होते हैं, कुछ ही आते हैं, कुछ ही लोगों को चुना जाता है। तो और ये जो सिंबॉलिक है ये कहानी कि जो ईसा मसीह का संदेश है वो सभी लोगों को जाता है, यानी सभी लोगों को ईसा मसीह बुलाते हैं कि भाई आओ मेरी शरण में आओ, लेकिन कुछ ही लोग उनकी शरण में जाते हैं। तो ये भी एक Antithesis है, many are called but few are chosen. फिर एक और है जॉन मिल्टन के एपिक है, महाकाव्य लिखा है जॉन मिल्टन ने, पैराडाइज लॉस्ट। इसमें भी बाइबल की ही कहानी है, उसी पर बेस करके लिखा गया है। तो ये स्टेटमेंट वहाँ से लिया गया है, ये भी एक Antithesis है। फॉर कंटेम्पलेशन, कंटेम्पलेशन होता है मतलब विचार, मंथन। ही यानी कि पुरुष, जो मैन है, जो आदमी है, वो है विचार करने के लिए। एंड वेलर, वेलर होता है करेज, साहस। फॉर्म्ड मीन्स बनाया गया, यानी आदमी को किसके लिए बनाया गया है? विचार करने के लिए और साहस के लिए। फॉर सॉफ्टनेस, सॉफ्टनेस नरमी होती है, नाजुकता होती है, तो सॉफ्टनेस के लिए यानी कि नाजुकता के लिए शी यानी कि स्त्री को बनाया गया है। स्त्री को सॉफ्ट होना चाहिए, नाजुक होना चाहिए, ऐसा आ, मिल्टन ने लिखा है पैराडाइज लॉस्ट में। हालाँकि अब तो स्त्रियाँ फौज में भी भर्ती होती हैं, पुलिस में भी भर्ती होती हैं, तो सॉफ्ट तो नहीं होती वो जब फौज में और पुलिस में भर्ती होती हैं। तो ये उस ज़माने की बात है, मिल्टन के ज़माने की। पैराडाइज लॉस्ट में उसने लिखा है कि जो पुरुष है उसको साहस के लिए बनाया गया है, उसको विचार के लिए बनाया गया है, यानी स्त्रियाँ विचार भी नहीं कर सकती, उनको विचार भी नहीं करना चाहिए, उनको सिर्फ सॉफ्ट होना चाहिए, मतलब कि नाजुक होना चाहिए।
For softness she and sweet attractive grace, और उसमें स्वीटनेस होनी चाहिए, मधुरता होनी चाहिए, अट्रैक्टिवनेस होनी चाहिए, मतलब कि उसको आकर्षक होना चाहिए और उसको ग्रेसफुल होना चाहिए, यानी कि संभ्रांत होना चाहिए। यानी जैसे ग्रेसफुल क्या होता है, जोर से नहीं बोलना, फास्ट नहीं चलना, गुस्सा नहीं करना, ये सारी चीज़ें ग्रेसफुल कहलाती हैं। He for God only, he मतलब कि जो आदमी है, जो पुरुष है, जो मेल है, वो केवल ईश्वर के लिए बना है। शी और जो स्त्री है, she for God in him, वो उस ईश्वर के लिए बनी है जो कि मनुष्य के अंदर है, यानी मेल जो पुरुष है उसके अंदर जो गॉड है, भगवान है, उसके लिए बनी है स्त्री। तो ये एक Antithesis हुआ। अभी जो फेमिनिस्ट हैं वो इस बात से बहुत नाराज़ होते हैं कि भाई स्त्री आ, क्यों केवल पुरुष के लिए बनी है, स्त्री अपने आप में भी तो सेल्फ सफिशिएंट हो सकती है, ख़ुद भी तो वो इंडिपेंडेंट हो सकती है। तो फेमिनिस्ट इस बात को लेकर काफ़ी लड़ते हैं। लेकिन यहाँ बात हो रही है Antithesis की, तो Antithesis इस प्रकार के जो अपोजिट आइडियाज़ हैं उनको साइड बाय साइड रखा जाता है। तो देखिए पढ़ने में अच्छे लगे ना ये सेंटेंसेस आपको, और इंटरेस्टिंग भी हो गए। तो ये एक लिटरेरी डिवाइस है जिसको कि ऑथर्स यानी कि लेखक लोग प्रयोग करते हैं अपनी राइटिंग को अट्रैक्टिव बनाने के लिए। अगली लिटरेरी डिवाइस है Analogy. Analogy मतलब कि किसी चीज़ में सिमिलैरिटी होना, सिमिलैरिटी दिखाना, समानता दिखाना, लाइकनेस दिखाना। तो an analogy means a partial likeness. तो जो Analogy है उसका मतलब है पार्शियल मीन्स थोड़ी, आंशिक, लाइकनेस मतलब सिमिलैरिटी, समानता, और आर्ग्यूमेंट बिटवीन टू थिंग्स या फिर जो दो चीज़ें हैं उनके बीच में एक वाद विवाद। It is an agreement in certain respects. तो ये एक एग्रीमेंट है, एक समझौता है, एक सिमिलैरिटी है इन सर्टेन रेस्पेक्ट्स, यानी कुछ निश्चित पहलुओं पर, यानी दो चीज़ें एकदम एक जैसी ना हो भले ही, लेकिन उनमें कुछ चीज़ें समान होती हैं, कुछ पहलू उनके समान होते हैं बिटवीन टू थिंग्स, दो चीज़ों के बीच में, अदरवाइज डिफरेंट। और अदरवाइज मतलब इसके अलावा वो डिफरेंट होती हैं, यानी कुछ पहलू उनके समान होते हैं, कुछ आस्पेक्ट्स उनके सिमिलर होते हैं, लेकिन वो अदरवाइज डिफरेंट होती हैं, यानी कि इसके अलावा वो एक दूसरे से भिन्न होती हैं। एग्जाम्पल देखिए, my teacher drew an analogy.
मेरे शिक्षक ने एक Analogy बताई between a human heart and a pump, एक मनुष्य के हृदय और एक पंप के बीच में। तो देखिए मनुष्य का जो हृदय है वो क्या करता है, हार्ट, वो ब्लड को पंप करता है, पूरे शरीर में भेजता है पंप करके। अगर वो पंप नहीं करेगा तो पूरे बॉडी में ब्लड नहीं जा सकता, तो बहुत प्रेशर से वो पंप करता है। तो एक पंप होती है, उसे आप अपनी गाड़ी में हवा भरते हैं तो अगर वो पंप प्रेस नहीं करेगी तो आपके जो पहिया है, जो ट्यूब है आपकी गाड़ी का ट्यूब टायर, उनमें हवा नहीं जाएगी। तो एक Analogy है ह्यूमन हार्ट और पंप के बीच में। बाकी तो देखिए कोई सिमिलरिटी नहीं है। जो ह्यूमन हार्ट है वो मसल्स का बना हुआ है, जो पंप है वो लोहे की बनी होती है और उसमें एक रबर का या प्लास्टिक का पाइप होता है। तो एकदम एक दूसरे से डिफरेंट हैं। जो ह्यूमन हार्ट है उसमें लाइफ है, बल्कि वो लाइफ को मेंटेन करता है, और पंप तो वो एक निर्जीव चीज़ है, लाइफलेस थिंग है। फिर एक और Analogy देखिए, आर लाइफ, हमारा जीवन, इज़ है, बट केवल अ ड्रीम, एक सपना, मेड ऑफ जो कि बना हुआ है, एयरी नथिंग, एयरी मतलब हवाई, नथिंग मतलब कुछ भी नहीं। तो जो ड्रीम होता है, जो सपना होता है, वो कुछ भी नहीं होता है। आप जगते हैं, गायब हो जाता है। जब आप सपना देख रहे होते हैं तो सारी चीज़ें रियल लगती हैं, वास्तविक लगती हैं कि भाई हाँ जो हो रहा है वो वास्तव में हो रहा है। तो ऐसे ही लाइफ में हमें लगता है कि भाई ये घर मेरा है, ये गाड़ी मेरी है, ये जो सब कुछ सोना चांदी है, रुपए पैसे हैं, ये मेरे हैं। अभी आ, हम हमारी आँखें बंद हुई, लाइफ ख़त्म, तो सारी चीज़ें ख़त्म, जो हमारा था कुछ भी हमारा नहीं रहता। तो लाइफ जो है एक ड्रीम की तरह है। लेकिन अब देखिए थोड़ी तो समानता है लाइफ में और ड्रीम में, लेकिन ड्रीम से क्या होता है कि हम जग जाते हैं और वापस आ जाते हैं, लेकिन लाइफ एक बार जब चली जाती है तो हम वापस नहीं आते। हम लाइफ से डेथ में एक बार गए तो वापस नहीं आते। तो इतनी भी ज़्यादा समानता नहीं है लाइफ में और ड्रीम में। लाइफ थोड़ा रियल है, ड्रीम क्या है, जगते ही ख़त्म हो जाता है। तो ये Analogy होती हैं, दो डिफरेंट चीज़ों के बीच एक समानता होती है, तो ये Analogy है। तो ये Analogy भी देखिए राइटिंग को खूबसूरत बनाती है। ये भी एक लिटरेरी डिवाइस है जिसको कि ऑथर्स यूज़ करते हैं अपनी राइटिंग को, अपने एक्सप्रेशन को खूबसूरत बनाने के लिए।
अगली डिवाइस देखिए जो कि प्रोज में यूज़ की जाती है, वो है Inversion. Inversion का मतलब होता है किसी क्रम को उल्टा कर देना। द सिंटैक्टिक रिवर्सल, सिंटैक्टिक मतलब कि वाक्य विन्यास इसको हिंदी में बोलते हैं, लेकिन वाक्य विन्यास तो मुझे लगता है सिंटैक्टिक से भी ज़्यादा डिफ़िकल्ट हो गया। आप इसको ग्रामेटिकल बोल लीजिए कि ग्रामेटिकल यानी व्याकरणीय रिवर्सल मीन्स उल्टा करना, विपरीत करना। Of the normal order, normal मतलब सामान्य, ऑर्डर मतलब क्रम, जो सामान्य क्रम है उसको ग्रामरली उल्टा कर देना। Order of words and phrases यानी शब्दों और वाक्यांश कहलाते हैं ये फ्रेजेस और क्लॉजेस, तो इनको, इनके क्रम को उल्टा कर देना इन अ सेंटेंस, एक वाक्य में is called कहलाता है Inversion यानी विपरीत क्रम। It is also called anastrophe. तो ये आपको नोट करना है कि Inversion को हम और क्या कह सकते हैं, एनास्ट्रोफी। एनास्ट्रोफी भी वही है कि किसी वाक्य में जैसे कि पहले सब्जेक्ट आना चाहिए, फिर ऑब्जेक्ट, फिर वर्ब आती है, फिर ऑब्जेक्ट आता है। जैसे I have done my work, तो अब ये क्रम अगर आप उलटते हैं तो वो Inversion हो जाएगा, जैसे अभी आगे आएगा देखिएंगे आप। तो इसको हम और क्या कह सकते हैं, एनास्ट्रोफी। ये नोट कर लीजिए, Inversion और anastrophe. It is used as a literary style. It is used, इसको प्रयोग किया जाता है एज अ लिटरेरी स्टाइल, एक साहित्यिक शैली के रूप में। एंड रेटोरिक, रेटोरिक होती है बोलने की शैली, तो लिटरेरी स्टाइल यानी लिखने की शैली, और रेटोरिक क्या हुआ, बोलने की शैली, भाषण में इसको यूज़ किया जाता है। जैसे कि जो सामान्य सेंटेंस है वो हम कहेंगे वो दिन कहाँ गए, तो ये नॉर्मल सेंटेंस हुआ। लेकिन हम एम्फेसाइज करने के लिए रेटोरिक में क्या बोलते हैं, कहाँ गए वो दिन, कहाँ गए वो पल, तो हम उसको सेंटेंस को थोड़ा सा उल्टा कर देते हैं। तो वो दिन कहाँ गए की जगह हम बोलते हैं कहाँ गए वो दिन। तो ये रेटोरिक यानी कि बोलने की कला होती है। It is commonly used, ये सामान्यतः प्रयोग किया जाता है, यानी Inversion को प्रायः प्रयोग किया जाता है इन पोइट्री, काव्य में। इन ऑर्डर टू सेटिस्फाई यानी शांत करने के लिए, संतुष्ट करने के लिए the demands of the metre. तो पोइट्री में एक मीटर होता है, यानी देखिए छंद होते हैं, हिंदी में भी छंद होते हैं ना कि जो मात्राएँ होती हैं, छोटी मात्रा होती है, बड़ी मात्रा होती है, उनको मिलाकर छंद बनते हैं। ऐसे ही इंग्लिश में भी मीटर होता है। जैसे आप जब शेक्सपियर के ड्रामास पढ़ते हैं तो वो आयम्बिक पेंटामीटर में लिखे गए हैं, यानी उसमें फाइव पेयर्स होते हैं आयम्ब के, तो आयम्बिक पेंटामीटर में लिखे गए हैं। तो उसकी जो मीटर होता है उसकी एक डिमांड होती है, उसकी एक मांग होती है, यानी वो मीटर आपको पूरा करना है, मात्राएँ पूरी करनी है, तो Inversion करना पड़ता है, कभी आगे पीछे शब्द रखने होते हैं पोइट्री में। And achieve an emphasis in tone, and achieve और प्राप्त करने के लिए एन एम्फेसिस, एम्फेसिस जोर होता है, इन टोन यानी कि लहजे में, सुर में। तो जैसे मैंने अभी आपको बोल के बताया कि कहाँ गए वो दिन, तो ये क्या हुआ, टोन में एम्फेसिस आया, जोर पड़ा टोन में, तो जो सेंटेंस है वो ज़्यादा इफेक्टिव हो गया, ज़्यादा प्रभावशाली हो गया। It is considered a literary defect. It is considered, इसको माना जाता है एक लिटरेरी डिफेक्ट, यानी कि एक साहित्यिक कमी, if it is used, अगर इसको प्रयोग किया जाता है for the sake of maintaining a rhyme scheme. Rhyme scheme maintain करने के लिए, जैसे ये आपने जब सोनेट मेरे साथ पढ़ा था तो मैंने आपको बताई थी कैसे राइम स्कीम होती है, A B A B C D C D E F E F G G, ये इंग्लिश सोनेट की राइम स्कीम थी। तो अगर राइम स्कीम को मेंटेन करने के लिए इसे प्रयोग किया जाता है तो उसको एक लिटरेरी डिफेक्ट मानते हैं, कमी मानते हैं। इन इंग्लिश यानी कि अंग्रेजी में, when an adjective is placed, जब एक एडजेक्टिव को रखा जाता है आफ्टर the noun, किसी नाउन के बाद, नाउन यानी कि संज्ञा के बाद, it modifies, जिसकी कि ये विशेषता बताता है। जैसे he is a good boy, तो बॉय की विशेषता बता रहा है गुड, तो लेकिन वो आया बॉय से पहले, तो एडजेक्टिव्स जो होते हैं जिस नाउन को क्वालिफाई करते हैं उससे पहले आते हैं। लेकिन अब अगर प्लेस्ड आफ्टर the noun, तो अगर नाउन के बाद रखा जाए जिसको ये मॉडिफाई कर रहा है, जिसकी विशेषता बता रहा है, और या फिर a verb before its subject, एक क्रिया उसके सब्जेक्ट यानी कि कर्ता से पहले रख दी जाए तो ये गलत होगा ना कि जो वर्ब है वो बाद में आती है। जैसे ही वेंट टू स्कूल या ही स्लेप्ट, तो ही करता है और स्लेप्ट वर्ब है, सो गया, वो सो गया। लेकिन अगर हम कहें स्लेप्ट ही तो ये उल्टा हुआ ना और गलत हुआ ग्रामेटिकली। तो और अब प्रीपोजिशन आफ्टर अ नाउन, या फिर कोई प्रीपोजिशन नाउन के बाद आता है, जबकि प्रीपोजिशन नाउन के पहले आता है। जैसे ही वेंट टू स्कूल, तो स्कूल के पहले आया टू, तो हम ये तो नहीं कह सकते he went school to. It is called an inversion. तो इसको क्या कहा जाता है? Inversion. अगर आपने उल्टा रखा है, अगर कहीं लिटरेचर में उसको उल्टा रखा गया है तो वो Inversion कहलाता है। अब देखिए एग्जाम्पल्स Inversion के। She had a form divine, यानी she had उसकी थी, अ फॉर्म मतलब कि आकृति, बनावट, डिवाइन मतलब दैवीय, उसकी बनावट दैवीय थी, यानी वो लड़की इतनी खूबसूरत थी कि वो इंसान नहीं लगती थी, फरिश्ता लगती थी, कोई देवी लगती थी, कोई गॉडेस लगती थी। तो शी, अब जो सही सेंटेंस होना चाहिए वो होना चाहिए she had a divine form. तो डिवाइन पहले आना चाहिए फॉर्म से, लेकिन ये Inversion हो गया, she had a form divine. Early came the dawn, तो डॉन होती है भोर, सुबह, तो सही सेंटेंस होना चाहिए the don, ये सब्जेक्ट है इस सेंटेंस का, केम आई, सुबह आई, और अर्ली तो लास्ट में आना चाहिए क्योंकि ये एडवर्ब है जो केम को क्वालिफाई कर रहा है, केम वर्ब है और उसको क्वालिफाई कर रहा है अर्ली, तो ये तो बिल्कुल लास्ट में आना चाहिए। ये सेंटेंस होना चाहिए the don, यानी कि सब्जेक्ट पहले, फिर केम जो कि वर्ब है, फिर अर्ली जो कि एडवर्ब है। लेकिन ये सेंटेंस बनाया अर्ली केम the don, तो ये Inversion हो गया। I hang worlds between, I hang मैं लटका हुआ हूँ, वर्ल्ड्स बिटवीन, वर्ल्ड्स मीन्स दुनिया, संसार, बिटवीन बीच में, यानी दो संसारों के बीच में लटका हुआ हूँ, ना मर रहा हूँ ना जी रहा हूँ, ना तो ऊपर जा पा रहा हूँ ना नीचे आ पा रहा हूँ, ना इधर जा पा रहा हूँ, या मैं इधर जाऊँ कि उधर जाऊँ, तो दो संसारों के बीच में लटका हुआ हूँ, यानी कि I am in a dilemma. जब व्यक्ति दो चीज़ों के बीच में अटका होता है, इधर जाऊँ या उधर जाऊँ, तो वो क्या हुआ, डायलेमा होता है। तो अब ये सही सेंटेंस होना चाहिए I hang between worlds, तो बिटवीन पहले आना चाहिए, प्रीपोजिशन है, वर्ल्ड्स के पहले आना चाहिए, लेकिन ये Inversion हो गया, I hang worlds between.
अगला एग्जाम्पल है इन जेनेडू, ये यहाँ आना चाहिए, ये गलत छपा हुआ था इस बुक में तो मैंने इसको काट दिया है। सही शब्द है जेनेडू, ये एक जगह है। In Xanadu did Kubla Khan a stately pleasure dome decree. तो ये कुबला खान बहुत फेमस पोइम है, अभी मैंने आपको नहीं पढ़ाई है, पढ़ाऊँगी जल्दी ही। आ, मेरी फेवरेट भी है, बहुत खूबसूरत पोइम है और ये एस टी कॉलरिज ने लिखी है, सैमुअल टेलर कॉलरिज ने। तो आ, उसमें आता है कि कुबला खान ने डिक्री मतलब कि आदेश दिया है ना। तो कुबला खान ने स्टेटली होता है शानदार, प्लेजर डोम मतलब बहुत आनंददायक महल बनाने का आदेश दिया कुबला खान ने, और वो महल कहाँ बनना था, जेनेडू में। तो सही सेंटेंस क्या होना चाहिए? सही सेंटेंस होना चाहिए कुबला खान डिक्रीड, ये डिक्री की जगह डिक्रीड आना चाहिए, सेकंड फॉर्म आना चाहिए। Kubla Khan decreed a stately pleasure dome, इस तरीके से ये आना चाहिए सेंटेंस। लेकिन यहाँ Inversion हो गया। अब पोइम है, पोइम में तो Inversion अक्सर मिलता है पोइट्री में, तो ये सेंटेंस देखिए एकदम उल्टा कर दिया। In <coughs> Xanadu did Kubla Khan a stately pleasure dome decree. तो ये एक लिटरेरी डिवाइस है Inversion, जो कि खूबसूरत बनाने के लिए लेखन को यूज़ की जाती है, अक्सर पोइट्री में यूज़ की जाती है। लेकिन यहाँ आप प्रोज Devices पढ़ रहे हैं, प्रोज में भी यूज़ होती है। हालाँकि ये जो एग्जाम्पल है ये पोइट्री का है, पोइम से लिया गया है। अगली लिटरेरी डिवाइस है Theme, यानी Theme जितनी खूबसूरत होगी, जितनी अट्रैक्टिव होगी, तो लोग उस चीज़ को उतना ज़्यादा पढ़ेंगे। The subject of a talk और अ पीस ऑफ राइटिंग, तो the subject, Theme मतलब कि विषय वस्तु होती है, तो सब्जेक्ट यानी कि विषय, ऑफ अ टॉक एक बातचीत का, और अ पीस ऑफ राइटिंग या फिर एक लेखन का, एक रचना का, is called the Theme, उसको कहा जाता है विषय वस्तु। It is a subject set, तो ये एक विषय का सेट होता है, और प्रपोजल फॉर डिस्कशन या फिर एक प्रपोजल यानी कि प्रस्ताव होता है फॉर डिस्कशन, विचार विमर्श का, और स्पोकन और रिटन अबाउट, यानी जिसके बारे में बोला जाता है या फिर जिसके बारे में लिखा जाता है। It is a ground for action, ये मतलब एक ग्राउंड होता है, एक ज़मीन देता है, एक बेस देता है, आधार देता है फॉर एक्शन यानी क्रियाकलाप का। तो जो Theme है या जो सब्जेक्ट है वो बेस है, ग्राउंड है, आधार है, फाउंडेशन है, नींव है जो कुछ भी लिखा जा रहा है उसकी। It is the big idea, ये बड़ा विचार है ऑफ अ वर्क, एक रचना का, एक काम का। A theme is a central topic, तो जो Theme है, जो विषय वस्तु है, वो केंद्रीय शीर्षक होता है इन अ टेक्स्ट और स्टोरी, एक लेख में या फिर एक कहानी में। It can be divided, इसको बांटा जा सकता है इनटू टू कैटेगरीज, दो भागों में, दो कैटेगरी में। What the work is about, यानी जो वर्क है, जो कहानी है या फिर जो निबंध है वो अबाउट यानी कि किस बारे में है। What the work is about, तो जो रचना है वो किस विषय में है, किस बारे में है। And what the work says about the subject, और वो रचना उस विषय के बारे में कहती क्या है। यानी एक तो जो रचना है वो किस बारे में है और उस बारे में वो रचना कहती क्या है, यानी ओपिनियन क्या हुई जो ऑथर है उसकी। A theme may be shown, जो Theme है, जो विषय वस्तु है, मे बी शोन यानी कि प्रदर्शित की जा सकती है बाय एक्शंस, कार्यों के द्वारा, और वर्ड्स या शब्दों के द्वारा, और थॉट्स ऑफ अ कैरेक्टर, या फिर एक कैरेक्टर है जो पात्र है उसके विचारों के द्वारा। जैसे आप सभी लोगों ने, एक एग्जाम्पल मैं आपको दूं, सभी लोगों ने एक फिल्म देखी होगी इन्फिनिटी वॉर और एंड गेम देखी होगी, तो उसकी Theme क्या है आपने सोचा, फिल्म तो आपने देख ली ही होगी। Theme क्या है कि जो पॉपुलेशन बढ़ रही है उसका वो एक बर्डन बन गई है, जो हमारे संसाधन हैं, जो धरती पर जितनी चीज़ें हमारे पास मौजूद हैं उनके ऊपर एक बोझ बन गई है हमारी बढ़ती हुई जनसंख्या। तो उसके लिए थैनोस क्या रास्ता निकालता है कि भाई आधी जनसंख्या वो चुटकी बजा के ख़त्म कर दी जाए तो बाकी जो आधी जनसंख्या बचेगी उसके लिए ये संसाधन काफ़ी होंगे। लेकिन अब ये सोचना तो आसान है, कुछ लोगों को थैनोस का ये आइडिया पसंद भी आया कि भाई आधे लोग इस धरती से ख़त्म हो जाएं तो बाकी आधे लोगों के ये लिए ये संसाधन काफ़ी हैं, सात अरब की आबादी है इस दुनिया की।
लेकिन आ, समस्या तब आती है जब अपना कोई चला जाता है उस आधी जनसंख्या में, जब हमारे परिवार के लोग चले जाएं और हम अकेले रह जाएं तो समस्या आती है ना। तो ये एक Theme थी, ये एक थॉट था जिस पर के विचार करना था। तो उस फिल्म ने हमें एक थॉट दिया कि हमको आखिर जनसंख्या कम कैसे करनी है अपनी धरती की। तो ये जो Theme है, ये जो थॉट है, ये जो कंसेप्ट है, अलग-अलग कंसेप्ट्स अलग-अलग राइटिंग्स में, एस्से में, स्टोरी में, नॉवेल्स में, फिल्मों में हमको मिलते हैं। तो अब ये कैसे प्रदर्शित किया जाता है? A theme may be shown by actions और वर्ड्स और थॉट्स ऑफ अ कैरेक्टर। तो जो विषय वस्तु है वो प्रदर्शित की जा सकती है एक्शंस के द्वारा, कार्यों के द्वारा, वर्ड्स शब्दों के द्वारा और थॉट्स या विचारों के द्वारा ऑफ अ कैरेक्टर, एक पात्र के। The theme of a work of art, एक जो आर्ट का वर्क है, <clears throat> जो कला की एक रचना है, उसकी Theme, उसकी विषय वस्तु मे बी एनीथिंग, मतलब कोई भी चीज़ हो सकती है, बिग और स्मॉल, बड़ी या छोटी। From the universe to an atom, यानी ब्रह्मांड से लेकर एक एटम तक, एक कण तक, एक अणु परमाणु तक कोई भी चीज़ एक वर्क ऑफ आर्ट की Theme हो सकती है, विषय वस्तु हो सकती है। It may be, ये हो सकती है लव, प्रेम हो सकता है, डेथ, मृत्यु हो सकती है, बिट्रेयल, धोखा हो सकता है, और कॉन्फ्लिक्ट या संघर्ष हो सकता है बिटवीन मैन एंड सोसाइटी, यानी मनुष्य और समाज के बीच का संघर्ष, बिटवीन ह्यूमन एंड टेक्नोलॉजी, इंसान और तकनीक के बीच का संघर्ष, जैसा कि आपने टर्मिनेटर में देखा था, आ, शंकर 2.0 में भी था। तो ये Theme हो सकती हैं। और the theme of a text may be literary, तो जो Theme है, विषय वस्तु है ऑफ अ टेक्स्ट, एक लेखन की, मे बी हो सकती है लिटरेरी, साहित्यिक, पर्सनल यानी व्यक्तिगत, सोशल सामाजिक, पॉलिटिकल राजनीतिक, फिलोसॉफिकल दार्शनिक, एजुकेशनल शैक्षणिक, इकोनॉमिक आर्थिक, रिलीजियस धार्मिक एंड साइंटिफिक और वैज्ञानिक एंड टेक्नोलॉजिकल और तकनीकी। तो एक लिटरेरी पीस में, किसी एक कहानी में या एस्से में ऐसा नहीं है कि कोई एक ही Theme होगी या लव Theme ही होगी या डेथ Theme ही होगी। बहुत सारी थीम्स होती हैं एक ही एस्से में या एक ही ड्रामा में, एक ही कहानी में।
जैसे कि आपने मेरे साथ कहानी पढ़ी थी लेमेंट, तो उसमें देखिए एक Theme है, डेथ की Theme है, क्योंकि एक बेटा चला जाता है, बूढ़े बाप के जिंदा रहते हैं उसका जवान बेटा मर जाता है, तो डेथ की Theme है। दूसरा एक प्यार है, एक बाप का अपने बच्चे के लिए प्यार, तो वो लव Theme भी है। लव सिर्फ एक लड़के और लड़की का बीच का रिश्ता नहीं होता या हस्बैंड वाइफ या यही रिश्ता नहीं होता, बल्कि हर लेवल पे लव होता है। तो वहाँ एक पिता का अपने पुत्र के लिए प्यार भी दिखाया गया था। वहाँ एक Theme ये भी थी कि कैसे लोग सेल्फ सेंटर्ड हैं, अपने तक ही सीमित हैं, उन्हें दूसरों के सुख दुख से कोई लेना देना नहीं है। एक बूढ़े पिता का जवान पुत्र मर गया, लेकिन उसके दुख को कोई सुनने के लिए तैयार नहीं है। तो लोग कितने सेल्फिश हैं, कितने सेल्फ सेंटर्ड हैं, ये भी एक Theme थी। तो कहने का तात्पर्य यह है कि एक ही लिटरेरी पीस में, एक ही साहित्यिक रचना में बहुत सारी थीम्स हो सकती हैं और ये एक ऐसी डिवाइस है जो जितनी अट्रैक्टिव होगी लिटरेरी पीस उतना ही इंटरेस्टिंग होगा, उतना ही ज़्यादा पढ़ा जाएगा। तो मुझे लगता है कि ये वीडियो मैं यहीं पर समाप्त करूं, क्योंकि अभी प्रोज Devices काफ़ी बची हुई हैं, तो बाकी की जो प्रोज Devices हैं हम दूसरे वीडियो में कवर करेंगे। तब तक के लिए धन्यवाद।